आज अपन चलता करेंगे एक बेहर दिल्चस्प टॉपिक तो दोस्तों आपको पता है कि चीन में चल रहा है अन्हेरे का सामराज्जी वहां पर अन्हेरा कायन है घर में बिजली नहीं है कारण क्या है कि चीन में उठाईये कसम कि भाई साब हम ऑस्टेलिया का कोईला नहीं ज त्थीज का आकड़ा और चीन के बीच में जनाब ऐसा है कि ऑस्टेलिया का कोईला जो है चीन के गोदामों में पड़ा हुआ सर रहा है लेकिन वो जलाएंगे नहीं और तो और ऑस्टेलिया के जहाज चीन के बंदरगाओं पर खड़े हुए हैं कोईले से भरे हुए चीन में अंधेर नगरी चौपट राजा है आलम ऐसा है कि अब देखो एक तरफ चीन है वहाँ पर गोदामों में जो है अब उसी सिच्वेशन का कैसे लाव उठाया सकता है यह देखो आप दूश्री तरफ अपना भारत देश है अपने यहां ही क्या हुआ की रितवरी के चलते अपने यहां भी जो है बहुत आ गई परणाम सवरूप होल इंडिया जो अपने यहां का में पोल प्रोडूशर है उसके पास भी कमी बढ़ गई वह भी दिया लेकि गोदामों में ढूंड रहे कि कोईला कहा है कोईला कहा है मतलब हमारे हैं डिमांड जबर्दस्त है तो देखो इस मौके पर अपने चोका नहीं लगाया है चका लगाया है चका कैसी लगाया कि ऑस्ट्रेलिया का कोईला जो की चीन के बंदर गाहों पर रखा हुआ है बहुत सामदार है मतलब जलता अच्छा है पूर्जा निकलती है गर्मी निकलती है जादा और राक निकलती है मतलब अपना काम बन गया दूसरा यह तो होई कोईले की क्वाल्टी बुद्दे की वाट यह है कि अच्छा कोईला सस्ते दाम पर मिल रहा है प्रती टन बारा से पंद्रह डॉलर का डिसकाउंट मिल रहा ह है मतलब अपनी जो होई चांदी चांदी अपनको अच्छा कोईला सस्ते दाम पर मिल रहा है मतलब क्या हुआ कि चीन में चलवादी अपने पेंद पर कुलहडी खुदके देश में अंधेरा कर लिया और भारत की घर में उदाला करवा दिया अब भाई साब हमारे यहां जो कोईला चीन के बंदर गाहों पर खड़ा था उस कोईले को अगर ऑस्ट्रिया लेकर आएंगे इस लिए वह क्या कर रहा है हमारे यहां जो सीमेंट प्लांट है अपने यहां जो पावर प्लांट है वह जला रहे हैं मस्त उसको बढ़िया बिजली और सेमेंट बन रही है उस क्या है तो दोस्तों छेंट होगे निया के हाथ काले होते हैं अपन भाईसा और दे יתיस्त क्या मो क्या सरकार पर क्रिकशन की आप सिंदें अ गर हम क्या कर रहे हैं हम हर सनीवार को एक वीटली वीडियो बना रहे हैं उसकी लिंक मिल जाएगी आपको यहां पर तो आप क्या हैं हर सनीवार को बोट दस मिनट का वीडियो देख लो उससे आपको मिल जाएंगे अब दोस्तों आप कहोगे कि आपको करना तो दोस्तों मोटा मोटी अगर आप पांच हजार की करते हो मूच्वल फंड में अगले 25 सालों के लिए अगर आप मूच्वल फंड की तुलना में मूच्वल फंड की जगए वही साइपी करते हो एटीफ में अगले 20-25 सालों के लिए तो आपको 10-15 लाख का एक्स्ट्रा प्रॉफिट हो सकता है मतलब आप वही पैसा अगर धीरे-धीरे एटीफ में डालो तो आपके 10-15 लाख रुपए एक्स्ट्रा बच जाएंगे वह वही वही बिना किसी महनत के मतलब फ्री में मुनाफ़ा हो जाएगा 10-15 लाग का 20-25 सालों में इसलिए एटीफ पर आप गंभिता से विचार करें एटीफ से पैसा बनता है एक बार मौका देकर देखें दूसरा एटीफ का आपको चार्ट देखना है टेकनिकल और फंडामे प्रोग्राम में असकी जानकारी शाहिए तो इस वीडियो के दिस्क्रिप्शन बॉक्स में बिल जाएगी लिक उस पर आप बिंदास क्लिक करो वाट्सेप पर आपको शाली जानकारी बिल जाएगी भटापट यह वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन् प्रवाद जैस्टी राम